Hello guys, you are watching serial Siyapaa. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। टीवी सीरियल ghkkpmnewpromotodaytwist show को लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। शो में Savi और रजत की जोड़ी दोनों ही एक्टिंग के बारे में लोगों को बांध कर रखने में कामयाब हो रही हैं। रजत Savi का ध्यान यहां पर बटाने की कोशिश करेगा, जिसके बाद Savi कहेगी कि अगर आप टाइम पर नहीं आते तो आज न जाने क्या होता। Savi यहां अपनी मां के एक्सीडेंट के बाद होने वाली सिचुएशन की बात कर रही है। रजत Savi से कहेगा कि वो आई को कुछ नहीं होने देगा। वो कहता है Savi से कि तुम कुछ भी चिंता मत करो, सब कुछ हो जाएगा। वहीं Savi रजत से कहती है कि फ़ीस के बारे में मैं कहना चाहती हूँ कि मैं इंटरेस्ट के साथ आपको वापस करूँगी। Savi Lucky से सवाल जवाब करने लगेगी कि वो इतनी रात को कहाँ गया था, वो किसकी कार थी वगैरह वगैरह, जिस पर Lucky ढंग से जवाब नहीं दे पाएगा। Savi का शक यकीन में बदल जाएगा। तो दूसरी तरफ तारा Lucky से बोलेगा कि वो हमेशा उसका साथ देगी। तारा Lucky को वहाँ से भागने के लिए कहेगी और कहेगी कि कहीं छुप जाओ जाकर के, जहाँ कुछ दिन किसी को तुम्हारी खबर ना लगे और किसी का भी फ़ोन मत उठाना। वहीं दिवाली पर ठक्कर परिवार में पुलिस आएगी। रजत पुलिस को देख कर के काफ़ी ज़्यादा अपसेट होगा। रजत ने पुलिस को Lucky को गिरफ्तार करवाने के लिए बुलाया है। वहीं बाद में रजत पुलिस को मना कर देता है, जिससे Savi नाराज़ हो जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ Bhagyshree Savi के सामने गिड़गिड़ाने लगती है। वो कहती है कि गलती तो सबसे होती है, मेरे बेटे को माफ़ कर दो। वहीं isha तारा का सारी प्रॉब्लम बताती है, उसी को दोषी करार करती है। तारा ने Savi से बदला लेने के लिए isha का एक्सीडेंट करवाया था, ये बात निकलकर आप सबके सामने आने वाली है। यानी कि Lucky समझ रहे थे जिसको सब कल्प्रिट, असल में वो Lucky नहीं तारा है। अब आखिर Savi क्या करेगी तारा के साथ, देखना होगा काफ़ी खास। लेकिन फिलहाल तो चैनल सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं।